हेलो दोस्तों, welcome to Shiv Shankar chef channel. चलिए मैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही इंटरेस्टिंग recipe लेके आया हूँ। क्या लेके आया हूँ? recipe दाल का। क्या दाल बनाने वाले हैं आज हम? Dhaba style dal tadka. Dhaba style dal tadka हम कैसे बनाते हैं उसके लिए हमने ग्रीन मूंग लिए हैं, थोड़ा सा चना दाल लिए हैं और उसको हम मिनिमम जो है आधा एक घंटा जैसे पानी में अच्छा तरीके से भिगो लेंगे। धोने के बाद जो हमने भिगो लिए हैं तो आप लोग उसी तरीका से फूलने दे ग्रीन मूंग दाल को। जब आपका ग्रीन गोटा मूंग दाल फूल जाए उसी के साथ चना दाल ऐड कर ले और उसको जो है आप प्रेशर कुकर में कम से कम दो से तीन सीटी या चाहे तो आप चार सीटी भी लगा सकते, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए हमने एक प्रेशर कुकर छोटा सा ले लिया हूँ जिसमें उस दाल को अच्छा तरीका से पानी से निकाल के हम इसमें छान छान के डाल देते हैं। इसमें हम फ्रेश पानी भी ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं और ये रहा थोड़ा सा चिली पाउडर, उसको हम ऐड कर लेते हैं। और इसमें आप लोग थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और ये रहा टर्मरिक, इससे पहले हमने धनिया पाउडर ऐड किया हूँ, एकदम हाफ टी स्पून से भी, भी कम, थोड़ा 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 सा जीरा पाउडर ऐड कर लीजिए और स्वाद अनुसार के हिसाब से आप इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो ऐसे ही जब दाल कभी भी dal tadka बनाएं ढाबा स्टाइल तो उसमें एक टीस्पून का जैसा घी ज़रूर ऐड करें, क्योंकि घी ऐड करने के बाद बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट फ्लेवर आता है, जो रोटी, नान, राइस या चाहे तो आप तावा रोटी के साथ भी ले सकते हैं। तो ये देखिए हमने पानी ऐड कर लिया हूँ, मिनिमम हाफ लीटर से ज़्यादा, दो से तीन पीस ग्रीन चिली ऐड किया हूँ और ये रहा एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। अब हम इसको गैस पे अच्छा तरीका से पकने देते हैं। तो दाल जब तक पक रहा है हम इसको तड़का देने के लिए हम जुगाड़ कर लिए हैं। एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में हमने वन टेबल स्पून के जैसा रिफाइंड ऑयल ऐड किया हूँ, वो भी आपका सामने। और ये देखिए हम जो ऐड कर रहा हूँ थोड़ा सा चॉपिंग किया हुआ गार्लिक और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा गोटा जीरा और दो तीन पीस चार पीस जैसा आप ड्राई चिली भी ऐड कर सकते हैं। आप किस हिसाब से क्वांटिटी बनाते हैं उस हिसाब से। तो ये देखिए हमने तीन चार पोर्शन के हिसाब से बनाया। पोर्शन का मतलब हो गया प्लेट्स, जैसे कि दस लोग खा सकते हैं। और ये देखिए हमने थोड़ा सा इसमें अदरक और थोड़ा सा ग्रीन चिली, क्योंकि dhaba style dal tadka जो है एक्चुअली चटपटा टाइप का होता है। और ये आप बिना सब्जी के साथ भी आप इसको ले सकते हैं, राइस रोटी नान का साथ। और ये छोटा छोटा सा बारीक सा कटा हुआ ऑनियन हम इसको ऐड करके इसको फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा सा मतलब जब तक अच्छा तरीका से पक ना जाए तब तक हम फ्राई कर लेते हैं। उसमें चॉपिंग किया हुआ टमाटो मतलब टमाटर जो है उसमें हम वन पीस के जैसा ऐड कर लेते हैं। और ये रहा थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, वाइट नमक। आप उतना नमक डालिएगा, दाल में जितना डालें उस हिसाब से डालिएगा, जो ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसमें थोड़ा सा आप हल्दी पाउडर, थोड़ा सा चिली पाउडर तड़का लगाने के टाइम चाहिए। अगर आपका पास कस्तूरी मेथी पत्ता है तो उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपका घर पे नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी बना सकते हैं। ये देखिए जब तक हमने तड़का बनाया है तब तक ये दाल पक चुका है। अगर आपको लगे ये दाल सही से नहीं पका है तो हम जिस तरीका से एक डब्बू से तोड़ लेते हैं आप भी तोड़ दीजिएगा अच्छा तरीका से। तो ये देखिए दाल हम अब इसमें ऐड कर लेते हैं। अगर आपका दाल का थिकनेस ज़्यादा है तो आप क्या करें, इसमें फ्रेश पानी डाल के और अच्छा तरीका से पका सकते हैं फ्राई पैन में भी। ये दाल को तड़का मतलब हमने दे दिए हैं, लेकिन इसको और ऊपर से हमको एक्स्ट्रा तड़का लगाना पड़ता है रोगन का, तो इसका जो मज़ा है और अच्छा आता है। लेकिन आप लोग अभी वीडियो को स्किप नहीं कीजिए। ये देखिए हम ऊपर से भी थोड़ा सा घी डाले हैं और थोड़ा सा धनिया पत्ता का फ्लेवर। ढाबा में आप जब भी खाइएगा तो ये देखिए इसी स्टाइल का दाल मिलेगा। अब हम सर्विंग कैसे करते हैं, किस कौन सा पोर्शन बाउल में, आज ये देखिए एक छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा बाल्टीन में हम सर्विंग करेंगे। एक्चुअली दाल जो है बाल्टीन में आता है तो वह देखने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो ये देखिए हम इसका ऊपर ऐड किया हूँ रोगन। रोगन हम किसे बोलते हैं, जैसे कि आप मान लो तेल में थोड़ा सा कश्मीरी चिल्ली पाउडर डाल के उसको स्टेन कर लें तो रोगन बन जाएगा। और ये रहा इसका ऊपर फ्राई गार्लिक किया हुआ, ब्राउन गार्लिक डाले हैं और इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ता का गार्निशिंग कर दिए हैं। तो है ना लाजवाब, देखने में जितना अच्छा लग रहा है उतना ही अच्छा खाने में भी है। और अदरक का जो थोड़ा सा गार्निशिंग पड़ जाए, वह इसका जितना खूबसूरत देखने के लिए लगा है, खाने में भी हमको उतना ज़्यादा टेस्टी लगा है। तो आप लोग ज़रूर बनाइए घर पे। और प्लीज़ प्लीज़ एंड सब्सक्राइबर लोग से, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए न्यू न्यू कंटेंट बना के लेके आता रहूँगा। तो उम्मीद करता हूँ जो आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ अगर पसंद आया है तो आप लोग शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक कमेंट करना ना भूलें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। तो आज के लिए thank you, bye bye.